नमस्कार। वर्ल्ड के टॉप सिक्स बिजनेसमैन, उनके क्या मंत्र हैं जो आज वो उस स्थिति पर पहुंचे हैं? उन्होंने ऐसा क्या डिफरेंट किया जो दूसरों ने नहीं किया और आज उनका नाम पूरे वर्ल्ड में चलता है। विश्व के टॉप सिक्स बिजनेसमैन की बातें आज अपन जानेंगे। उनके ऐसे क्या मंत्र हैं जो आपको जानने चाहिए, उन्होंने ऐसा क्या विशेष किया जो आज वो इस स्थिति पर पहुंचे हैं। आज उन्होंने ऐसा मुकाम पाया है जो हर कोई वो पाना चाहता है। आखिर उन्होंने कैसे किया, आखिर उन्होंने किस तरीके से अपने एम को अचीव किया, अपने टारगेट को अचीव किया। देखिए आप, रतन टाटा, रतन टाटा कहते हैं कि अपने काम को पूजा मानिए। आप सुबह उठकर भगवान की पूजा करते हो, कितने डेडिकेशन से करते हो, कितना ध्यान लगाकर प्रभु की पूजा करते हो। रतन टाटा कहते हैं कि ऐसे ही रोज अपने काम की पूजा करो, अपने काम को पूजा मानो। अगर आपने अपने काम को पूजा माना ना, तो आपका काम आपके लिए कभी बाधा नहीं बनेगा, वो आपके लिए आसान होता जाता है। रतन टाटा कहते हैं कि लोगों से अच्छा व्यवहार करो, लोगों का सम्मान करो। रतन टाटा कहते हैं कि अगर आपको लंबा चलना है और टॉप पर पहुंचना है ना, तो लोगों को साथ में लेकर चले। अकेले चलकर आप अपने लक्ष्य को नहीं पा सकते हो। अपने आसपास ऐसे लोगों को पहचाने, उनका सम्मान करें और लोगों से अच्छा व्यवहार बने, तभी आप अपने टारगेट को अचीव कर पाओगे। मुकेश अंबानी वर्ल्ड के टॉप बिजनेसमैन, मुकेश अंबानी कहते हैं कि जो भी कुछ करना है हटकर सोचे, पॉजिटिव सोचे। मुकेश अंबानी कहते हैं कि आज के टाइम में मार्केट में कंपटीशन इतना बढ़ गया कि हर चीज का आपके पास कंपटीशन है। आप सामने वाले से कैसे आगे निकलोगे? आपके पास बहुत सारे कॉम्पिटिटर हैं। दस मान लो दस कॉम्पिटिटर हैं आपकी लाइन में और आप दस ही सेम चीज कर रहे हो, तो आप दस ही सेम जगह रहोगे, कोई आगे नहीं बढ़ पाएगा। लेकिन आप उन दस में से आप कुछ डिफरेंट कर रहे हो, आप कुछ हटकर हटकर कर रहे हो, तो आप उन दस में से नंबर वन हो जाओगे। मुकेश अंबानी कहते हैं कि मेरी सक्सेस का यही राज है कि मैं कुछ हटकर करता हूं और हमेशा सकारात्मक रहता हूं, पॉजिटिव रहता हूं। जेफ बेजोस, अमेजोन के संस्थापक, वो कहते हैं कि ग्राहक को वैल्यू दे, ग्राहक को भगवान माने। उनका यही फंडा है कि जो ग्राहक आपको क्या प्रतिक्रिया दे रहा है, ग्राहक आपसे क्या चाहता है, जो आपसे ग्राहक चाहता है ना, जो आपसे कस्टमर चाहता है उसे तुरंत दे।
आपका बिजनेस रॉकेट की तरह दौड़ेगा। ग्राहक को संतुष्ट करें, ग्राहक को सेटिस्फाई करें। ग्राहक आपके प्रोडक्ट की डिमांड करें, मार्केट में जाकर नहीं मुझे उस कंपनी का प्रोडक्ट चाहिए, तब जाकर आप बिजनेस में आगे बढ़ पाओगे। ग्राहक की वैल्यू आपको समझनी होगी। एलन मस्क एलन मस्क कहते हैं कि हमेशा जिज्ञासु बने रहें। वो कहते हैं कभी सीखना बंद मत करना। जिस दिन आपने सीखना बंद कर दिया ना, उस दिन आपकी ग्रोथ स्टॉप। एलन मस्क कहते हैं कि मेरी सफलता का राज ही मेरी असफलता है। वो कहते हैं कि मुझे जितनी बार असफलता मिलती है मैं उतना ही ज्यादा सक्सेस होता जाता हूं। अभी हाल ही में एलन मस्क ने डेढ़ सौ करोड़ को रॉकेट अंतरिक्ष में भेजा, चालीस किलोमीटर गया और वो रॉकेट ब्लास्ट हो गया। डेढ़ सौ करोड़ रुपए एक सेकंड में हवा हो गए, बर्बाद हो गए। लेकिन एलन मस्क ने क्या कहा, इससे मैंने क्या सीखा, इसने अपने, इससे मैंने अपने जीवन में बहुत बड़ी सीख सीखी है। तो एलन मस्क कहते हैं कि असफलता ही मेरी सफलता का कारण है। वो कहते हैं कि जिज्ञासु बने रहें और सीखना कभी बंद मत करें। अगर आपने ये किया ना तो आप भी बहुत टॉप पर पहुंचोगे। मार्क जुकरबर्ग, फेसबुक के संस्थापक, ये कहते हैं कि लोगों की सुनो और जल्दी अपडेट करें। ये कहते हैं कि अपने आसपास का जो भी आपका एनवायरनमेंट हो, आपके आसपास का वातावरण हो, वो क्या कहता है आप सुने। जो भी अवसर मिलता है उस अवसर को पकड़ लें और तुरंत अपडेट करें। दूसरे अपडेट करें उससे पहले आप अपने आप को अपडेट कर लें। ये कहते हैं कि अगर आपने अपने ग्राहक की नहीं सुनी, अगर आपने अपने आसपास के अवसर को नहीं पकड़ा, और मार्केट पल पल बदल रहा है, हर सेकंड बदल रही है दुनिया, आपको दुनिया के साथ में अपडेट होना होगा। अगर आप अपडेट नहीं हुए, आपने लोगों की नहीं सुनी, तो आप पीछे रह जाओगे, आप कभी आगे नहीं बढ़ पाओगे। बिल गेट्स, माइक्रोसॉफ्ट के संस्थापक, यह कहते हैं कि रिस्क ले लाइफ में, रिस्क उतनी ही ले जितनी आप सहन कर सको, लेकिन रिस्क लेना जरूर। ये कहते हैं रिस्क जरूर लेना, खुद पर भरोसा रखना। आप रिस्क ले रहे हो, लेकिन आपके मन में आपके उस रिस्क के प्रति भरोसा होना चाहिए कि नहीं मेरा यह काम सक्सेस होगा, नहीं definitely I will sure win. ये आपके अंदर कॉन्फिडेंस होना चाहिए। ये कहते हैं कोई भी काम कल के भरोसे नहीं छोड़ना कि मैं आने वाले टाइम में ये करूंगा, आने वाले टाइम में वो करूंगा, मैं आने वाले टाइम में ये बनूंगा, नहीं। ये कहते हैं कि आप अपने वर्तमान को अच्छा बना लो। अगर आपने अपने आप को वर्तमान में अच्छा बना लिया ना, तो आपका फ्यूचर और आपका पास्ट दोनों अच्छा होगा। तो ये विश्व के सबसे टॉप लीडर, टॉप सिक्स बिजनेसमैन के ये मंत्र हैं जो आपको जानने चाहिए, और ये इनका मंत्र से ही अपन टॉप लेवल पर पहुंच सकते हैं।